हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है GaddiWala में। मैं हूं राहुल और आज हम बात करने वाले हैं, एक्चुअली आज हम कंपैरिजन करने वाले हैं दो बाइकों को। एक है बजाज की तरफ से, दूसरी है होंडा की तरफ से। जो बजाज की तरफ से है उसका नाम है Pulsar one twenty five neon, जो होंडा की तरफ से उसका नाम है S P one twenty five, जो कि अभी हाल ही में आई थी। Bajaj Pulsar one twenty five अपने सेगमेंट में लोगों पे राज करती है काफ़ी टाइम से, लोगों की और फेवरेट बाइक है एक सौ पच्चीस सी सी की। और Honda S P one twenty five ये भी लोगों की फेवरेट बनती जा रही है, लोग इसको काफ़ी पसंद कर रहे हैं। और आज हम इन्हीं दोनों बाइकों का कंपैरिजन करने वाले हैं, क्योंकि जब आप एक सौ पच्चीस सी सी की बाइक लेने की सोचते हो तो आपके दिमाग में यही दोनों बाइक आती है और काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूजन रहती है कि हमको इन दोनों में से कौन सी बाइक लेनी चाहिए। तो हम आज इन्हीं दोनों बाइकों का कंपैरिजन करेंगे, प्राइस को कंपैरिजन करेंगे, फीचर्स को कंपैरिजन करेंगे, स्पेसिफिकेशन को कंपैरिजन करेंगे और एंड में मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपनी स्पेसिफिकेशन के हिसाब से, मतलब आपकी जरूरत के हिसाब से आपको इन दोनों में से कौन सी बाइक लेनी चाहिए। तो आप वीडियो के एंड तक जरूर देखें। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे चैनल में जो भी लेटेस्ट वीडियो है उसका अपडेट या नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। और बेल आइकन को प्रेस करने के बाद ऑल पर जरूर टिक करें, तभी आपको नोटिफिकेशन वीडियो का सबसे पहले आएगा। तो सबसे पहले अब हम बाइक के प्राइस को कंपेरिजन कर लेते हैं। तो पल्सर आपको दो वेरिएंट में आती है, एक ड्रम ब्रेक के साथ, दूसरी डिस्क ब्रेक के साथ। जो ड्रम ब्रेक का प्राइस है वो है सत्तर हज़ार नौ सौ पचानवे रुपये एक्स शोरूम प्राइस दिल्ली। अगर हम डिस्क ब्रेक की बात करें तो उसका प्राइस है पचहत्तर हज़ार चार सौ चौरानवे रुपये एक्स शोरूम प्राइस दिल्ली। अगर हम वहीं Honda S P one twenty five की बात करें तो ये बाइक भी आपको दो वेरिएंट में आती है, ड्रम और डिस्क के साथ। जो ड्रम वेरिएंट है उसका प्राइस है तिहत्तर हज़ार चार सौ बवंजा रुपये एक्स शोरूम प्राइस दिल्ली, और वहीं डिस्क वेरिएंट का प्राइस है सत्तर हज़ार छः सौ बवंजा रुपये एक्स शोरूम प्राइस इस दिल्ली। तो Honda S P one twenty five आपको बजाज पल्सर के मुकाबले ढाई हज़ार रुपये तक कॉस्टली पड़ती है। तो अब ये जानते हैं कि ये ढाई हज़ार रुपये अगर आप ज़्यादा देते हो तो किस लिए देते हो, और अगर आप ज़्यादा दे रहे हो तो आपको उसमें क्या क्या मिलना चाहिए। तो हम फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम पल्सर के जितने फीचर्स हैं उनके बारे में जान लेते हैं। तो सबसे पहला जो फीचर्स आता है वो परफॉर्मेंस का आता है। तो पल्सर में आपको D T S I technology engine मिल जाता है, जो कि बारह पी एस की पावर जनरेट करता है, साथ ही साथ ग्यारह न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। अगर हम वहीं कंफर्ट की बात करें पल्सर की, तो कंफर्ट में भी ये बाइक काफ़ी अच्छी है। सिटिंग पोजीशन आपको काफ़ी अच्छी मिलती है, प्रीमियम क्वालिटी मतलब मटेरियल का आपको सीट मिल जाती है, स्मूथ सस्पेंशन मिल जाता है। अगर वहीं हम सेफ्टी के बारे में बात करें तो सी बी एस टेक्नोलॉजी मिल जाती है, कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम। अगर वहीं साथ ही साथ डी आर एल मिल जाता है, ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और एंटी स्किड ब्रेकिंग मिल जाती है। अगर हम नेक्स्ट स्टाइलिंग की बात करें तो काफ़ी अच्छा आपको न्यू फीचर मिल जाता है, डिज़ाइन काफ़ी अच्छा लगता है बाइक का।
और नेक्स्ट इसमें आपको स्पोर्टी क्लिप हैंडल बार मिल जाते हैं, प्लस आपको न्यू ग्राफिक्स मिल जाते हैं और साथ ही साथ आपको एक ग्रैब रेल मिल जाती है काफ़ी अच्छी। तो ये इसके सारे फीचर्स। अगर वहीं हम Honda S P one twenty five के फीचर्स के बारे में बात करें तो इसमें आपको काफ़ी एडवांस फीचर्स मिलते हैं जो कि आपको कई बार डेढ़ सौ सी सी की बाइक में भी देखने को नहीं मिलते हैं, वो फीचर आपको इस बाइक में मिल जाते हैं। आपको silent start with A C G मिल जाता है, फुल्ली डिजिटल मीटर मिल जाता है जो कि काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कराता है। थर्ड, आपको इसमें ई एस पी टेक्नोलॉजी मिल जाती है जिसका मतलब होता है इन्हांस्ड स्मार्ट पावर, जो कि आपकी पावर को तो इंक्रीज करता ही है, साथ ही साथ माइलेज को और फ्रिक्शन को रिड्यूस करने में भी हेल्प करता है। और नेक्स्ट फीचर इसमें आपको प्रोग्राम्ड एफ आई मिल जाता है, अगर साथ ही साथ फ्रिक्शन रिडक्शन टेक्नोलॉजी मिल जाती है, सोलह परसेंट तक ज़्यादा माइलेज मिल जाती है और साथ ही साथ सी बी एस टेक्नोलॉजी भी देखने को मिल जाती है, पास स्विच मिल जाता है, इंजन स्टार्ट स्टॉप स्विच मिल जाता है, H eighty tubeless tyre मिल जाते हैं, मस्कुलर एक स्पोर्टी टैंक मिल जाता है और एक स्पोर्टी लुक के साथ आपको हेडलैम्प, डी सी हेडलैम्प मिल जाते हैं और सील चेन मिल जाती है। इस तरह के और भी कई फीचर्स इस बाइक में है जो कि आपको डेढ़ सौ सी सी की बाइक में भी देखने को नहीं मिलते। तो फीचर्स में मैं कहूँगा होंडा एस पी बाजी मारती है, क्योंकि आपको बजाज पल्सर में सिर्फ जो नॉर्मल फीचर्स होते हैं वही देखने को मिलते हैं, बट होंडा एस पी में आपको काफ़ी एडवांस फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। अगर हम वहीं डिज़ाइन की बात करें तो जो बजाज पल्सर का डिज़ाइन है वो सिंपल डिज़ाइन है और वहीं पे Honda S P one twenty five का डिज़ाइन थोड़ा सा स्पोर्टी है, एक स्पोर्ट्स बाइक जैसे लगती है देखने में, एक सौ पच्चीस सी सी इंजन के साथ, जो कि अपने सेगमेंट में सबसे अलग है, देखने में काफ़ी अलग है। और आपको ऐसी टेक्नोलॉजी मिल जाती है इसमें जो कि आपको एक सौ पच्चीस सी सी की किसी भी बाइक में देखने को नहीं मिलेगी। तो डिज़ाइन भी होंडा एस पी का थोड़ा सा बेटर है बजाज पल्सर के मुकाबले। अगर हम इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो सबसे पहले हम पल्सर के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो पल्सर में जो आपको इंजन मिलता है वो मिलता है एक सौ चौबीस पॉइंट चार सी सी का single cylinder four stroke twin spark air cooled B S six engine, D T S I engine मिलता है, मैंने आपको पहले ही बताया, जो कि पावर जनरेट करता है बारह पी एस की एट पचासी सौ आर पी एम में, साथ ही साथ टॉर्क जनरेट करता है ग्यारह न्यूटन मीटर की एट पैंसठ सौ आर पी एम में। वहीं अगर हम Honda S P one twenty five के स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करते हैं, इसमें आपको एक सौ चौबीस पॉइंट एक सौ चौबीस सी सी का single cylinder four stroke air cooled B S six with programmed F I के साथ इंजन मिलता है, जो कि पावर जनरेट करता है ten point seven two B H P की एट पचहत्तर सौ आर पी एम में, साथ ही साथ टॉर्क जनरेट करता है ten point nine newton metre की एट सिक्स थाउजेंड R P M में। अगर हम दोनों बाइक्स के सस्पेंशन और ब्रेकिंग की बात करें तो आपको बजाज पल्सर में फ्रंट में टेलीस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाता है, रेयर में आपको ट्विन गैस शॉक सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। और वहीं आपको होंडा में एस पी में फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक मिलता है, रेयर में आपको हाइड्रोलिक टाइप सस्पेंशन देखने को मिल जाता है। अगर हम ब्रेकिंग की बात करें तो दोनों ही बाइक ड्रम और डिस्क वेरिएंट के साथ आती हैं। तो पल्सर में आपको फ्रंट में जो ड्रम मिलती है वो एक सौ सत्तर एम एम की मिलती है, डिस्क दो सौ चालीस एम एम की मिलती है और रेयर में आपको एक सौ तीस एम एम की ड्रम मिल जाता है। वहीं अगर हम होंडा की बात करें तो होंडा में आपको फ्रंट में एक सौ तीस एम एम का ड्रम मिलता है और साथ ही साथ दो सौ चालीस एम एम की डिस्क मिलती है और रेयर में आपको एक सौ तीस एम एम का ड्रम मिल जाता है। और दोनों ही सी बी एस टेक्नोलॉजी के साथ आते हैं, पर आपको पल्सर में एंटी स्किड ब्रेकिंग टेक्नोलॉजी भी देखने को मिल जाती है। अगर हम वहीं टैंक की बात करें, फ्यूल टैंक की बात करें, तो पल्सर का फ्यूल टैंक थोड़ा सा बड़ा है, पंद्रह लीटर का फ्यूल टैंक है और होंडा एसपी का ग्यारह लीटर का फ्यूल टैंक है, तो यहाँ थोड़ा सा आपको बड़ा टैंक मिल जाता है। अगर हम बात करें डायमेंशन की, लेंथ विड्थ हाइट की, तो पल्सर की लेंथ है दो हज़ार पचपन, विड्थ है सात सौ पचपन, हाइट है दस हाइट है एक हज़ार साठ एम एम। अगर हम व्हील बेस की बात करें पल्सर की, तो तेरह सौ बीस एम एम का व्हील बेस मिलता है, ग्राउंड क्लियरेंस आपको एक सौ पैंसठ का मिलता है और वेट मिलता है एक सौ चालीस किलोग्राम का। अगर हम वहीं हम Honda S P one twenty five के डायमेंशन के बारे में बात करें तो आपको लेंथ मिलती है दो हज़ार बीस एम एम की, विड्थ मिलती है सात सौ पचासी एम एम की और हाइट मिलती है ग्यारह सौ तीन एम एम की। व्हील बेस मिलता है आपको बारह सौ पचासी एम एम का, ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है एक सौ साठ एम एम की और वेट बाइक का है एक सौ अठारह किलोग्राम और सीट हाइट है सात सौ नब्बे। इंजन स्पेसिफिकेशन में पल्सर बाजी मारता है क्योंकि उसकी पावर और टॉर्क थोड़ी सी ज़्यादा है एसपी के मुकाबले, बट फीचर में होंडा एसपी बाजी मारती है। तो अब मैं आपको बता दूं, अगर आप इन दोनों बाइकों में कोई बाइक लेने की सोच रहे हो तो अगर आपको एक पावरफुल बाइक चाहिए, स्पीड चाहिए कि हाँ आपको सिंपल डिज़ाइन भी चलेगा, बट एक पावरफुल बाइक होनी चाहिए, पावर ज़्यादा मिलनी चाहिए और माइलेज भी थोड़ी सी कम है यहाँ पल्सर की, होंडा एसपी की थोड़ी सी ज़्यादा है क्योंकि उसकी जो पावर है उतनी ज़्यादा नहीं है तो आप उतना नहीं भगा पाओगे, थोड़ी सी टॉप स्पीड कम है। पर यह है कि फीचर्स आपको बहुत अच्छे मिल जाते हैं एक सौ पच्चीस सीसी के हिसाब से, प्लस डिज़ाइन आपको बहुत अच्छा मिल जाता है होंडा में। तो अगर आप कॉलेज स्टूडेंट हो हैं वो, या फिर आप को बाइक राइडिंग पसंद है और आप चाहते हो कि आप थोड़ा सा अलग अलग हो, शो ऑफ कराना है आपको, तो आप Honda S P one twenty five ले सकते हो। अगर आपको चाहिए कि हाँ मेरे को चलेगा, बस मेरे को पावर चाहिए बाइक में, तो आप पल्सर की तरफ जा सकते हो क्योंकि पल्सर का डिज़ाइन थोड़ा सिंपल है, खास फीचर्स नहीं मिलते हैं, पर अच्छा इंजन मिल जाता है आपको। पर मेरे हिसाब से थोड़ा सा यहाँ इंजन इसका मार खाता है, जब आप थोड़ा सा टाइम पीरियड हो जाता है एक दो साल, तो यहाँ इंजन थोड़ा आवाज़ करने लगता है, पर ऐसा होंडा में नहीं है। होंडा का आपको एक रिफाइन इंजन मिलेगा जो काफ़ी स्मूथ वर्किंग करता है और मैं कहूँगा आप होंडा एसपी की तरफ जाएँ और काफ़ी दोनों ही काफ़ी अच्छी बाइक हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर।